पल्लापुल निर्मान के लिए 2013 में दोबार अंचन कर चुके बाबाराम केवल को पल्लापुल उदगाटन के समय नजर बंद रखा गया जिसके लिए वे सीएम का धनेवाद करते हैं मगर ये भी सच है कि उन्हें उदगाटन के समय कुछ पुलिस कर्मियों ने आकर उन्ही की कुटिया में क्यात कर लिया और उदगाटन के बाद ही छोड़ा गया और सरकार को पल्लापुल निर्माण के लिए मजबूर किया उसी पुल के उदगाटन के समय बाबा को पुलिस कर्मियों ने पुल तक नहीं पहुशने दिया ऐसा क्यूं हुआ इसके बारे में जानते हैं बाबा से केंदरी मंतरी ने उदगाटन किया पुल का और मैं बहुत आभारी हूँ मुख्यमंतरी जी का जिन्हों ने इस पुल को पास किया और हर्याना सरकार ने एक तौपे के रूप में एक जीवन रिका के रूप में इस छेत्र को पल्ला पुल दिया मैं बहुत खुश हूँ और इस छेत्र की जंदा सदा मुक्हमंत्र जी की आपारी रही और इसके आगे कई भी जो भी पल्लापुर्प से जो भी चीजे संबंदित हैं जो भी से बिना हैं मैं उम्मीत करता हूँ कि मुक्हमंत्र जी हमारे उपर ऐसे ही आभाण बनाके रखेंगे ऐसे ही हमारे एंपर आसिमवार बनाके रखेंगे शेत्र के और इस शेत्र की जंता के सुब सब्सब्लाओं क ध्यान रखेंगे तो हजार तेरे में बहुत बड़ी मुहीम चड़ी थी आपने, पल्ला पुल्पा अंसन किया आता, बहुत लंबा चलाता वो अफका अंदो लंग, तो चार साल के बाद सुध ली है, तो क्या कहेंगे इस समय के जो बेतीत हुआ असा? यह तो अपना कर्तब है, और कर्तब के अनुरूपी, जो मेरा अपना कर्तब मेता हुआ, मैंने अपना कर्तब है निभाया, चाहे मुझे पहली बार नो दिन भूबड़ताल करनी पड़ी, और दूसरी बार मुझे बारा दिन भूबड़ताल करनी पड़ी, जीट शेदन भी ल गटनी हुआ तब तक भी जिन्मी पड़ी तो इसकी कोई परवार नहीं है यह अपने कर्तव है और अपने दाइतों का मैं निर्वार कि सच्चे और पूर रूप से करूगा इस चेत्र की जो कि लोग है या पूरे हर्याणा मी यह कहीं भी कोई भी ऐसे दिखाई देगी तो ज कि उनने मंतरी जी का भी सपना है कि कोई भी हर्याणा में इस तरह का दुखदर और अवशकता है तो उसको पूरा किया जाए ? और जो उन्हें ना पता चले.. तो समासे टे उनको आगा करे, उनको बताएं, ताकि उनको पूरा कर सकें मैं आभार हुह अर alar arriya-सर्कार का बाबाराम केवल से पूछने पर बाबा ने बताया कि भला पुल निर्मान के दिन वो सुभा से ही खुश थे क्योंकि उनके दुआरा किये गए आंदोलन का परणाम चार साल बाद उन्हें देखने को मिल रहा है वो भी इस खुशी में शरीक होना चाहते थे मगर करीब तीन बजे कुछ पुलिस कर्मियों ने उनकी कुटिया पर दस्तक दी और उने पकड़ कर बिठा लिया कहीं आने और जाने की इजाज़त भी नहीं दी ऐसा क्यों किया और किसने करवाया उसके बारे में बाबा ने कुछ ना कहते हुए कहा कि वो हर्याना की मुक्मंत्री मनौलाल का धन्यवाद करते हैं